ncrt one view card में आपका स्वाकत है आज हम पढ़ेंगे growth के बारे में फ़ीग वर्ट में हमने दो वीडियो कर चुक है जिसमें ncrt के highlights को देखा है और आज हम growth के बारे में डेल में देखेंगे ग्रोथ दो प्रकर की होती है एक extrinsic growth और एक intrinsic growth यह अधल कि ऐच्विक इसे उब राय जब कोई 2 मतलब की ढूए कि एक यह मान्नलो एक पहाडी है है या कोई बॉल्डरस है क्या माउंट एने इसके उपर टर नर जब कोई भी मतलब मतरियल आकर आउटर सरफेस पर जूड़ तो यह extensive growth होगी इसकी growth होगी . तो यह को soniene Salini figure क्योंकि यह बाहर से मतलब growth हो रही है इस अविए non living है ? तो non-living भी है और बाहर से growth हो रही है तो यह extrinsic growth होगी तो इसको हम कहेंगे non-depending FiczR जो growth है उसको wins.ま कि हम ए matched non-defining zero growth और extrinsic growth आजाए तो यह नोन डिफाइनिंग फीचर और इंट्रिंसिक ग्रोथ मतलब जैसे कि हमारी बोडी देख लो हमारी बोडी के अंदर सेल डिविजन होता है और हमारी बोडी ग्रोथ करती है एक बच्चे से हम मुल्टिसल और्गनिसम किस तरह से बनते हैं जाइगोट से एक मु पूछे तो यह दूख पूछे तो यह ग्रोथ हो यह एक्सिंद्शी ग्रोथ हो तो यह नोन डिफाइनिंग फीचर होगा और जो ड्यड़ शोता है ओरनिसम वहां तोन डिफाइनिंग ह apt क्योंकि वहन घ्रोथ करती है है तोесть अधनना है